हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा आज आपको बताने वाली हूँ आज का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है उन तमाम बारह राशियों के बारे में। उससे पहले जान लेते हैं आज का पंचांग। आज है 13 july 2023, दिन है बृहस्पतिवार और तिथि है एकादशी, जो कि अठारह बजकर चौबीस मिनट यानी छः बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद द्वादशी तिथि लग जाएगी। नक्षत्र रहेंगे कृतिका, जिनके स्वामी हैं सूर्य। तो आइए जान लेते हैं आज का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगी कि आप हमें चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। इसके अलावा जितना हो सके हमारे चैनल को लाइक और शेयर करें। तो मेष राशि की बात करें तो अपनी वाणी के कारण छोटे भाई बहन के साथ कुछ वाद विवाद या कुछ तनाव आप देख सकते हैं, तो इससे आपको बचना होगा। हालांकि आपके पिता के बीच बचाव के कारण आप लोगों के बीच में कुछ समझौता भी हो सकता है, लेकिन फिर भी आपको काफ़ी सतर्क रहने की आवश्यकता है। किसी यात्रा पे जा रहे हैं तो उसमें आपको काफ़ी दिक्कत आ सकती है। अपने अहम पर थोड़ा आपको कंट्रोल करके चलना होगा कि बहुत सी ऐसी बातें जो आप सोच के चल रहे हैं कि आप ही को पता है और इसके अलावा जो जानकारी आपके पास है केवल वही सही है, क्योंकि ये बात सही नहीं है। कार्यक्षेत्र की बात करेंगे तो कार्यक्षेत्र में आपके का जो मेहनत और जो परिणाम आपको देखने को मिल सकता है, साथ ही कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी भी आपको मिल सकती है। इसके अलावा यदि आप पहले से ही किसी कार्य को कर रहे हैं तो उसके पूरा होने में थोड़ा संदेह हो सकता है, काफ़ी उसमें आपको बाधा देखने को मिल सकती है। जीवन साथी के साथ कुल मिला के आपको सामंजस्य बनाने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि काफ़ी बार आप ट्राई करने के बावजूद भी आप लोगों के बीच में किसी बात को लेके मतभेद हो जाता है, जो चाह कर भी वो ख़त्म नहीं हो पाता। इसके अलावा विद्यार्थी की बात करेंगे तो अपनी रचनात्मक रुचि के कारण वो किसी डिज़ायर्ड या किसी इच्छित इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहेंगे जिसमें उनका प्रयास सफल रहेगा। यदि आप किसी साथ प्रेम संबंध में हैं तो बात भी आगे बढ़ती नजर आ रही है, लेकिन थोड़ा आपको संयम से काम लेना होगा। जल्दबाजी में आप बिल्कुल भी ना करें और इसके अलावा समय दें अपने रिश्ते को, आपको रिश्ता जो है समय के साथ खुद ही मजबूत होता जाएगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो सत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका आठ है। हमारी दूसरी राशि है वृषभ राशि के बारे में जानेंगे। वृषभ राशि की बात करेंगे तो कुल मिला के कुछ विपरीत स्थिति स्थिति में आपको महसूस कर सकते हैं। हालांकि आप अपने आप पे पूरा नियंत्रण करके चलेंगे, लेकिन किसी कारण मा, माता के साथ आप कुछ वाद विवाद हो सकते हैं। इसके लिए इसके अलावा किसी बात को लेके आप अपसेट रह सकते हैं, दुखी रह सकते हैं। आपको ये समझना होगा कि जो भी जीवन है वो आज में है, कल और जो कल बीत चुका है उसमें कोई जीवन नहीं है। और दूसरी बात, कोई भी आपके जो ज़िंदगी के ग्रह कलेश हैं या कुछ भी आपकी तकलीफ़ है वो ईश्वर के नाम से, उनके मंत्र जाप से ही दूर होती है। क्योंकि रामायण में भी कहा गया है कि जब आप भगवान के स्मरण करते हैं, यानी भगवान के राम नाम के बिना जो मन के कलेश है, जीवन के कलेश कभी दूर नहीं हो सकते हैं। जीवन साथी के साथ सामंजस्य बनाने में आप सफल रहेंगे। साथ ही अपने रियल एस्टेट में भी अगर आप कुछ काम करते हैं या उससे रिलेटेड प्रॉपर्टी रिलेटेड संबंधित में कुछ आप व्यवसाय करते हैं, उसमें भी आपको कुछ अच्छा लाभप्रद प्रोजेक्ट देखने को मिल सकता है। साथ ही कुछ नया वाहन खरीदने की भी आप प्लानिंग कर सकते हैं या खरीद भी सकते हैं। इसके अलावा कार्य क्षेत्र में आपके दिन आज का दिन सामान्य रहने वाला है। कुछ काम का बोझ आप पर ज़्यादा पड़ सकता है। विद्यार्थी पढ़ाई के लिए काफ़ी गंभीर रह सकते हैं और अपने पढ़ाई के संदर्भ में कहीं आसपास की यात्रा में भी जा सकते हैं। छोटे भाई बहन का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अठहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका एक है। हमारी तीसरी राशि मिथुन राशि के बारे में जानेंगे। मिथुन राशि की बात करेंगे तो किसी कारणवश कुछ अनावश्यक खर्चा हो सकता है, जिसके वजह से आपका जो बजट का बैलेंस थोड़ा बिगड़ सकता है। कुल मिला के अपने परिवार के साथ अपना अच्छा संपर्क बनाने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन कोई कारणवश आप लोग बीच में कुछ तनाव भी देखने को मिल सकता है। इसके अलावा कहीं इन्वेस्टमेंट की सोच रहे हैं तो आज का दिन बिल्कुल भी सही नहीं है, कुछ नुकसान हो सकता है या पहले से कहीं इन्वेस्टमेंट किया है तो वहाँ पे भी आपको इच्छित परिणाम देखने को नहीं मिल पाएगा। इसके अलावा किसी आसपास की यात्रा पर जा रहे हैं तो वहाँ पे किसी व्यक्ति के साथ आप आकर्षित महसूस करेंगे, हो सकता है उनके साथ संपर्क में आ जाए, उनके साथ आप संबंध में भी आ सकते हैं। संबंध में होने के बावजूद भी अगर आप सुकून शांति के तलाश में कहीं और जाके किसी और के व्यक्ति के प्र, की इसकी तलाश पूरी करने की कोशिश कर रहे हैं तो वहाँ पे भी आपको निराशा ही मिलेगी। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अड़सठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। तो बात करेंगे चौथी राशि कर्क राशि की। कर्क राशि की बात करें तो बड़े भाई बहन के साथ कुछ अच्छा दिन आप बिताएंगे, कुछ अच्छा सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा, साथ ही लाभ की स्थिति भी बनी हुई है। इसके अलावा मित्रों के साथ भी आपका अच्छा संबंध रहेंगे और आज के दिन आपका उनका जो सहयोग मिलेगा आपको। किसी कारणवश आप अपनी माता के साथ कुछ असहयोग की फीलिंग कर सकते हैं, कुछ असहयोग की भावना आपके मन में भीतर बसी हुई है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। माता का पैर छू के आशीर्वाद लें, आपका दिन खुद ब खुद ठीक रहेगा। इसके अलावा कार्य क्षेत्र की बात करेंगे तो ज़रूरत से ज़्यादा अपने से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन या उम्मीद रखना आपके लिए भारी पड़ सकता है। उतना ही काम का बोझ ले, उतना ही काम का स्ट्रेस ले जितना आप उसे हैंडल कर सकते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रेस या काम का बोझ लेना ये आपकी सेहत के खिलाफ जा सकता है, ये बात आपको समझनी होगी। कुल मिला के कार्यक्षेत्र में आपका दिन सामान्य रहने वाला है। हो सकता है किसी इसी संदर्भ में आपको कोई लाभ भी मिले और लाभ के पूरे संकेत भी मिल रहे हैं, इसलिए ज़्यादा ओवर एक्साइटेड या अति आत्मविश्वासी होने से आपको बचना होगा। सिर्फ धैर्य से काम लें, जैसे परिस्थिति उसको वैसे ही लें और वैसे ही अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करें, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। इसके अलावा कुछ अवरोध आपको देखने को ज़रूर मिल सकता है, क्योंकि शनि आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, उनकी दृष्टि आपके दशम भाव में पड़ रही है, तो कुछ अचानक ऐसे अवरोध आपको देखने को मिल सकते हैं, तो उसके लिए आप पहले से तैयार रहें। परिवार के साथ कुछ नोकझोंक हो सकती है, कुछ दूरी का एहसास हो सकता है, आप अपने आप को उससे दूर रखना चाहेंगे, हालांकि फिर भी आपको परिवार के बीच शांति का अभाव होगा। कुल मिला के आपको अपनी वाणी पे थोड़ा कंट्रोल करके चलना होगा। आप अपनी वाणी के कारण अपने परिवार वालों के साथ या अपने आसपास के लोगों के साथ थोड़ा मनमुटाव कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया या शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो आज के दिन काफ़ी शुभ होगा, आपको आपको इच्छित परिणाम देखने को भी मिल सकता है। साथ ही प्रेम संबंध में है तो बात आगे बढ़ सकती है और हो सकता है कि आप प्रेम विवाह के लिए अपने परिवार में इसके बारे में चर्चा भी कर सकते हैं और हो सकता है कुछ आपको अवरोध भी देखने को मिले, लेकिन कुल मिला के अगर आप धैर्य से प्रयास करेंगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पचहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका चार है। हमारी पांचवी राशि सिंह राशि के बारे में जानेंगे। सिंह राशि की बात करेंगे तो पूरे दिन आप अपने कार्य क्षेत्र में अपना अच्छा प्रदर्शन के कारण आपको वाहवाही बटोरेंगे। साथ ही आपको अधिकारी से अच्छा सहयोग देखने को मिलेगा। आपके स्टेटस में कुछ वृद्धि आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कुछ ऐसा काम आप हैंडल कर पाएंगे जिसकी वजह से आपका जो मान सम्मान है आपके कार्यक्षेत्र में वो बढ़ेगा। इसके अलावा अपने काम के प्रति काफ़ी गंभीर रहेंगे, ये आपके लिए काफ़ी सकारात्मक स्थिति रहेगी। जीवन साथी के साथ थोड़ा संघर्ष देखने को मिल सकता है। व्यवसाय में किसी बात को लेकर आप अटक खुद को अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, कोई काम ऐसा आपका अटका हुआ है जिसकी वजह से आप चाह कर भी उसको पूरा नहीं कर पा रहे। हालांकि इसमें कुछ संघर्ष आपको देखने को ज़रूर मिलेगा, लेकिन कई बार प्रयास करने के बाद ही आपको सफलता मिल पाएगी। इसके अलावा उच्च शिक्षा के लिए आप प्रयास करें तो उसमें आपका प्रदर्शन काफ़ी बेहतर रहेगा और अपनी मनपसंद फील्ड या सब्जेक्ट में आपको आ, काम करने का मौका मिल सकता है या रिसर्च करने का आपको मौका मिल सकता है। विद्यार्थी पढ़ाई के लिए काफ़ी गंभीर रहेंगे, उनका प्रदर्शन भी उनके इच्छा अनुसार ही रहेगा। इसके अलावा पूरे दिन आप अधीर होकर कुछ ना कुछ बात में आ, कुछ कुछ किसी बात को लेकर कुछ ना कुछ आप अधीरता दिखा सकते हैं, या चाहे वो आपका व्यवसाय हो या आपका पर्सनल जीवन हो, व्यक्तिगत जीवन हो, जीवन हो, उसके प्रति आपको थोड़ा गंभीरता दिखानी चाहिए और धैर्य दिखाना चाहिए। अति अधीर होकर आप कुछ भी ऐसा ना कह दें जिसकी वजह से आपको आगे चल के नुकसान हो। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो पैंसठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। हमारी छठी राशि कन्या राशि के बारे में जानेंगे। कन्या राशि की बात करेंगे तो कुल मिला के आज ईश्वर के प्रति आपकी श्रद्धा थोड़ी बड़ी नज, बढ़ती नजर आएगी। अपने भीतर आपको एक सुखद दिव्य अनुभूति भी होगी। साथ ही ऐसे समय में यदि आप शिवलिंग पे जाके अगर कच्चा दूध का अभिषेक करते हैं तो आपको बहुत अच्छी अनुभूति हो सकती है। ओम नमः शिवाय पर आप ध्यान केंद्रित करेंगे तो आपको मानसिक शांति प्राप्त होगी। इसके अलावा कोई मार्ग मार्ग में आपके अवरोध है या कोई बाधा है तो वो भी दूर होगा। माता और पिता दोनों का सपोर्ट आपको प्राप्त होगा, लेकिन माता की सेहत का आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। किसी विरोधी के कारण आपको लगातार परेशानी झेलना पड़ रही है, जिसकी वजह से आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं, खासकर कार्य क्षेत्र में। इसी कारणवश आपके काम में रुकावट देखने को मिल रही है, लेकिन आप अपने प्रयास के साथ, अपने अथक प्रयास के साथ आपको सफलता जरूर मिलेगी, ये बात भी निश्चित है। कुछ डेली कार्य कार्यक्षेत्र में जो डेली वर्क में आपको कुछ परिवर्तन देखने को मिल सकता है। कुछ पुरानी जिम्मेदारी आपको दोबारा मिल सकती है, क्योंकि उसमें भी आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है, किसी कारणवश उसमें कुछ कमी रह गई है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे साठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका एक है। तो दर्शकों बात करेंगे सातवीं राशि तुला राशि की। तुला राशि की बात करेंगे तो किसी गहरी समस्या में यदि आप फंसे हुए हैं तो आज के दिन थोड़ा संघर्ष आपको देखने को जरूर तो मिल सकता है, लेकिन फिर भी जल्दी ही आप इस समस्या से बाहर निकल आएंगे, ये तय है। इसके अलावा पिता की सेहत में कुछ मामूली सुधार आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जल्दी ही उनकी सेहत में अच्छा सुधार आपको देखने को मिल सकता है। यदि आप रिसर्च क्षेत्र से हैं या उसमें कुछ कार्य में सम्मिलित हैं तो उसके संदर्भ में आपको कोई अच्छा मौका या कुछ अच्छा ऑफर आपको मिल सकता है। साथ ही आपका प्रदर्शन काफ़ी बेहतर रहेगा। इसके अलावा किसी परा विद्या की तरफ आप आकर्षित रहेंगे, कुछ गूढ़ ज्ञान के प्रति आप आकर्षित महसूस करेंगे। इसके प्रति आप अपनी रुचि दिखाते हुए इसके ध्यान के लिए आप किसी धार्मिक स्थल पर भी जा सकते हैं या किसी व्यक्ति के साथ ऐसे संपर्क में आ सकते हैं जहाँ पे आपको इसका ज्ञान प्राप्त हो। इसके अलावा यदि आप प्रेम संबंध में हैं तो आज का दिन थोड़ा संघर्ष बड़ा रह सकता है। कुछ पुरानी बातें आप लोगों के बीच में अटकी हुई हैं जिसकी वजह से आपकी बात आगे बढ़ती हुई नजर नहीं आ रही है। कार्यक्षेत्र में कुल मिला के माहौल काफ़ी बढ़िया रहेगा। आपकी कम्युनिकेशन स्किल यानी संवाद कौशल के आधार पर आप कुछ अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। बड़े भाई बहन के साथ तो सहयोग मिलेगा, साथ ही कुछ तनाव भी देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर आपको कोई विवाह का प्रस्ताव मिले तो उसके प्रति आपके मन में कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि अभी आप कुछ और सोच रहे हैं और आप उसके बारे में ज़्यादा गंभीरता नहीं दिखाएंगे। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो बासठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका छः है। हमारी आठवीं राशि वृश्चिक राशि के बारे में जानेंगे। वृश्चिक राशि की बात करेंगे तो कुल मिला के जीवन साथी के साथ कुछ उतार चढ़ाव देखने के बावजूद भी आप लोगों के बीच में संबंध मधुर रहेगा, सामान्य रहेगा। किसी कारणवश यदि आपके बीच में कुछ अहम के कारण कुछ मुद्दा भी उठता है तो वो भी जल्दी शांत हो जाएगा। व्यापार में कुछ अच्छा आपको सुनने को मिल सकता है, कुछ अच्छा लाभ आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अपनी सेहत का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। कुछ खान पान के कारण आपको पेट से संबंधित समस्या हो सकती है। यदि पहले से ही समस्या चल रही है तो आपको अपनी जो है पेट का अच्छे से ध्यान रखना होगा। खासकर इसके लिए आप एक आयुर्वेदिक मेडिसिन भी अपना सकते हैं और योगा और ध्यान भी कर सकते हैं, या इससे आपको विशेष लाभ प्राप्त होगा। परिवार के साथ किसी बात को लेकर संघर्ष बना हुआ है और खासकर यदि आप रियल एस्टेट से आप कोई व्यवसाय करते हैं तो उसमें आपको अभी इच्छित परिणाम देखने को नहीं मिल सकता और ना ही ये समय उचित है कि आप इसमें कोई इन्वेस्टमेंट करें। इसके अलावा कुछ पुरानी समस्या के कारण, स्वास्थ्य संबंधी समस्या के कारण आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं, जिसके कारण आपको खर्चा भी देखने को मिल सकता है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो साठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका सात है। हमें नौवीं राशि धनु राशि के बारे में जानेंगे। धनु राशि की बात करेंगे तो कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्या आपको हो सकती है। ये समस्या के कारण आपको कुछ स्वास्थ्य से संबंधी यानी आपको ब्रेथ से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। यदि पहले से आपको अस्थमा की दिक्कत है तो आज के दिन आपको काफ़ी सावधान रहने की आवश्यकता है। माता की सेहत का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। साथ ही माता और पिता का दोनों का आशीर्वाद आप लें। आप हो सके तो आप ईश्वर का आशीर्वाद लें, आप, आपका काम जो भी रुका हुआ है वो ज़रूर बनेगा। इसके अलावा माता पिता के साथ किसी प्रकार का मतभेद है तो अपने बात को अच्छे ढंग से कहें, बजाय उनसे कि किसी बात का दुर्व्यवहार करें या उनके साथ आप वाद विवाद करें या तर्क वितर्क करें, ये बिल्कुल भी सही नहीं होगा। विद्यार्थी पढ़ाई के लिए काफ़ी संतुष्ट रहेंगे। इसके अलावा यदि आप प्रेम संबंध में हैं तो उसमें भी आपको थोड़ी संतुष्टि प्राप्त होगी। यानी पहले से कुछ समस्या बनी हुई है तो आज उसका समाधान आपको देखने को मिलेगा। छोटे भाई बहन के साथ थोड़ा संघर्ष आप देख सकते हैं। साथ ही किसी यात्रा में है तो वहाँ पर भी थोड़ा संघर्ष आपको देखने को मिल सकता है, काम आपका अटक सकता है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो सत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका दो है। तो दर्शकों बात करेंगे दसवीं राशि मकर राशि की। मकर राशि की बात करेंगे तो पढ़ाई के लिए काफी गंभीर रहेंगे। साथ ही आपको इच्छित इंस्टीट्यूट या संस्थान में एडमिशन के लिए किसी गुरु का मार्गदर्शन प्राप्त होगा, पिता का सपोर्ट आपको प्राप्त होगा और आपको इसमें सफलता भी मिलेगी। यदि आप सिंगल है तो कोई आज आपको प्रस्ताव मिल सकता है, मित्रता का प्रस्ताव मिल सकता है। इसके अलावा घर परिवार में कुल मिला के माहौल सुखपूर्वक और सामान्य रहेगा, लेकिन किसी कारणवश यदि कोई आर्ग्यूमेंट होता है या कुछ प्रकार का प्रतिवाद होता है तो उसमें आपको तटस्थ रहने की आवश्यकता है। बिल्कुल भी आप अपनी तरफ से अधीर होकर कुछ ऐसा ना कह दें जो बात आगे बढ़ जाए। साथ ही सेविंग्स के लिए काफ़ी दिनों से प्रयास करें, लेकिन कोई बात बनती नजर नहीं आ रही। कुछ ना कुछ खर्चा ऐसे आ रहे हैं, कुछ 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 ना कुछ ऐसी बातें निकल कर आ जाती है जिसकी वजह से सेविंग में आपकी वृद्धि देखने को नहीं मिल रही है। तो ये संघर्ष आपका थोड़ा भी लंबा चलने वाला है। इसके अलावा कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो बिल्कुल सावधान हो जाए, अभी समय बिल्कुल भी सही नहीं है। परिवार के साथ कुछ आप संघर्ष दे सकते हैं। यदि खासकर प्रॉपर्टी संबंधित कुछ वाद विवाद चल रहा है तो उसमें भी ये मामला आगे खिंचता हुआ नजर आ रहा है।
कार्य क्षेत्र में कुल मिला के अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन परिणाम आपको अच्छा अनुसार नहीं मिल रहा है। इसके लिए आप गणपति का ध्यान करें और कुत्ते को भोजन खिलाएं, आपके लिए बहुत ज़रूरी है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे सत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका तीन है। हमारी ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि के बारे में जानेंगे। कुंभ राशि की बात करेंगे तो आज परिवार के साथ आप काफ़ी अच्छा समय बिताएंगे, साथ ही आपका जो व्यवहार है परिवार के प्रति काफ़ी गंभीर रहेगा, जिसकी वजह से परिवार का विश्वास आप पर बढ़ सकता है। कुछ आप ऐसा आ, काम करने में इंटरेस्ट दिखाएंगे अपने व्यवसाय में, जिसकी वजह से आपको इसके आसपास की यात्रा पर तो जाएंगे, साथ ही अपने बिजनेस को आगे एक्सपेंड करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए किसी दूसरे शहर में आप चर्चा कर सकते हैं। कुछ नए आइडियाज़ आप लेना चाह लेना चाहेंगे, इसके लिए आप एक बोल्ड डिसीजन यानी काफ़ी बड़ा डिसीजन ले सकते हैं। यदि आप विदेश से कुछ व्यापार व्यापार कर रहे हैं, कुछ प्रकार का डील कर रहे हैं, तो उसमें कुछ संघर्ष आपको देखने को मिल सकता है। कई बार प्रयास करने के बाद ही आपको सफलता मिलेगी। आपको अपने आलस्य से दूर रहना, यदि आप चाहते हैं कि आपके व्यक्तिगत जीवन या आपके कारोबारी जीवन में सफलता मिले तो आलस्य से दूर रहें। आज के काम को कल के लिए बिल्कुल भी ना टालें, क्योंकि ये परिस्थिति आगे चल के आपके प्रतिकूल हो सकती है। कार्य क्षेत्र में कुल मिला के माहौल समान रहने वाला है। आपका प्रदर्शन काफ़ी आपके जो अनुरूप रहेगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अस्सी प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका आठ है। हमारी आखिरी राशि मीन राशि के बारे में जानेंगे। मीन राशि की बात करेंगे तो मित्रों के साथ कहीं आसपास की यात्रा पर जाना चाहेंगे, जहाँ पे आपका अनुभव काफ़ी अच्छा रहेगा और कुछ सुकून की तलाश में भी आप रहेंगे आज के पूरे दिन। इसके अलावा आपको अपने परिवार से कुछ लाभ की स्थिति देखने को मिलेगी। यदि कुछ मुकदमा या कुछ ऐसा प्रॉपर्टी संबंधी कुछ आपके बात चल रही है तो उसमें कुछ अवरोध तो देखने को मिल सकता है, किसी रिश्तेदार के द्वारा कुछ ऐसा षड्यंत्र भी सुनने को मिल सकता है, लेकिन किसी बड़े बुजुर्ग की दखलंदाजी के बाद जो मामला है सुलझता नजर आ रहा है। इसके अलावा कार्य क्षेत्र में कुल मिला के माहौल सामान्य रहने वाला है, लेकिन लाभ के लिए काफ़ी संघर्ष अगर आप कर रहे हैं तो उसमें थोड़ा आपको और इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि लाभ से ज़्यादा अभी नुकसान की स्थिति बनी हुई है और खर्चे की स्थिति बनी हुई है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो अस्सी प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका सात है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।